Hello friends, welcome to bestenglishclasses। मैं हूं Dr Prateek और आज हम पढ़ रहे हैं स्पोकन इंग्लिश का एक बहुत ही famous structure how dare you, यानी तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। इससे रिलेटेड कुछ छोटे-छोटे सेंटेंस, लगभग 10-15 सेंटेंस की हम बोल बोल कर प्रैक्टिस करेंगे। अगर आप इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप मुश्किल ग्रामर सीखें। आप फेमस इंग्लिश के जो स्ट्रक्चर हैं, ऐसे 25-30 स्ट्रक्चर की अच्छी प्रैक्टिस कर लो, टेंसेस की प्रैक्टिस कर लो, आपको इंग्लिश बोलना आ जाएगा। तो आज ऐसा ही एक स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं, हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। पहला सेंटेंस है how dare you to speak to me like that, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह बात करने की। टू स्पीक, टू के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तुम्हें हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह बात करने की या इस तरह बोलने की। सेकंड सेंटेंस है how dare you to break my trust, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा विश्वास तोड़ने की, मेरा भरोसा तोड़ने की। ट्रस्ट का मतलब होता है विश्वास और टू के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। ब्रेक का मतलब होता है तोड़ना। How dare you to ignore my feelings, जैसे कोई वाइफ अपने हस्बैंड से कह रही है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी फीलिंग्स को, मेरी भावनाओं को नज़रअंदाज करने की। How dare you to ignore my feelings. How dare you to lie to me, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे झूठ बोलने की। टू के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई to interfere in my personal matters, मेरे पर्सनल मामले, मेरे निजी मामले, मेरे निजी मामलों में हस्तक्षेप करने की, इंटरफियर करने की, बीच में पंचायती करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। कौन हो तुम, who are you, how dare you, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। How dare you to criticise my work, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे काम की आलोचना करने की या बुराई करने की। टू के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। क्रिटिसाइज का मतलब होता है बुराई करना या आलोचना करना। नेक्स्ट है, मुझे उम्मीद है कि आप लोग मन ही मन साथ साथ बोल रहे हैं, बोल बोल कर प्रैक्टिस करने से ही आएगा। How dare you to invade my privacy, privacy का मतलब होता है निजता, यानी आपकी पर्सनल ज़िंदगी।
आप आपकी वाइफ के साथ क्या बात करते हैं ये आपकी पर्सनल चीज़ है, इसके बारे में कोई और नहीं पूछ सकता। यदि कोई पूछ रहा है तो वो आपकी प्राइवेसी को इन्वेड कर रहा है। How dare you to invade my privacy. मेरे पर्सनल चीज़ों के बारे में पूछने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मेरा पर्सनल सामान, मेरे बेडरूम का सामान तुमने कैसे छेड़ा? तुमने मेरी प्राइवेसी को इन्वेड किया है। तुमने मेरे लैपटॉप के अंदर मेरे फोटोग्राफ्स क्यों देखे? तुमने मेरी प्राइवेसी को इन्वेड किया है। How dare you to question my abilities. मेरी क्षमताओं पर सवाल उठाने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? क्या तुम मुझे जानते नहीं हो कि मैं मैं कितना कमाल का इंसान हूँ, कितना ज़बरदस्त इंसान हूँ? तुमने मेरी क्षमताओं पर सवाल उठाया। How dare you, how dare you to betray our friendship. हमारी दोस्ती पर, हमारी दोस्ती को धोखा देने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? How dare you to betray our friendship. To के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। How dare you to insult me in front of everyone. सबके सामने मेरी बेइज्जती करने की, मेरा अपमान करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? How dare you to take credit of my achievements. मेरी जो उपलब्धियां हैं, मेरी जो प्राप्तियां हैं, उनका श्रेय लेने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तुमने बॉस को क्यों नहीं बताया कि काम मैंने किया था? तुमने कैसे ले लिया क्रेडिट? तुमने बॉस को कैसे कह दिया कि ये काम तुमने किया था? How dare you, हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी? मुझे उम्मीद है कि आप लोग साथ-साथ बोल रहे हैं, क्योंकि बोलने से ही बोलना आएगा। सिर्फ किताबें पढ़कर आप बोलना नहीं सीख सकते। आपको इंग्लिश के चारों मॉड्यूल्स पे काम करना पड़ेगा। इंग्लिश सुनना, लिखना, बोलना और पढ़ना। Listening, speaking, reading and writing. किताब पढ़ने से कोई बोलना नहीं सीख सकता। इस तरह के वीडियो लेक्चर आपके बहुत काम के हैं। सुनते रहो और बोलते रहो। How dare you to manipulate the situation for your profit. अपने फ़ायदे के लिए इस परिस्थिति को बदलने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मैनिपुलेट करने का मतलब होता है परिस्थिति का फ़ायदा उठाना, थोड़ी होशियारी दिखाना। मेरी दयालुता का फ़ायदा उठाने की, लाभ उठाने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? How dare you to take advantage of my kindness. मैं तुम्हारे प्रति दयालु हूँ तो तुम कुछ भी करोगे, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? How dare you.
How dare you to disrespect my parents. मेरे मम्मी पापा का इंसल्ट करने का, अनादर करने का कैसे साहस हुआ तुम्हारा? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे मम्मी पापा का अनादर करने की? How dare you to disrespect my parents. तो ये थे कुछ सेंटेंसेस, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गए होंगे। लिखते रहिए, बोलते रहिए, सुनते रहिए, स्क्रीनशॉट ले लो वीडियो का और बोल बोल कर प्रैक्टिस करो। All the best for your spoken English abilities. Doctor Prateek को दे इजाज़त। Don't forget to like, share and subscribe the video. फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much. हमारी प्लेलिस्ट में जाकर Spoken English के वीडियोस को ज़रूर चेकआउट करना।